हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं Vivo Y hundred device के अंदर आप automatic call recording file manager में सेव कैसे करें। दोस्तों आप अपने कॉल रिकॉर्डिंग को फाइल मैनेजर में सेव कैसे करेंगे। दोस्तों आप कोई भी कॉल रिकॉर्डिंग करते हैं तो आपके फाइल मैनेजर में सेव नहीं होता है, वो आपके डॉलर पैड के अंदर ही सेव हो जाता है। दोस्तों आपको काफ़ी प्रॉब्लम होती है, जो हमारी कॉल रिकॉर्डिंग है वो हमारे फाइल मैनेजर में सेव नहीं होता है, वो हमारे डायलर पैड के अंदर ही सेव रहता है। और जैसे आप नंबर को डिलीट मारते हैं तुरंत आपकी जो कॉल रिकॉर्डिंग है वो भी डिलीट हो जाती है। तो आपको काफ़ी प्रॉब्लम होता है इससे। तो हम यहाँ पे आपको बताएंगे कि आप अपने कॉल रिकॉर्डिंग को फाइल मैनेजर में सेव कैसे करेंगे। तो दोस्तों उसके लिए एक छोटा सा सेटिंग है जिसको आपको इनेबल करना है और इसके बाद आपकी जो कॉल रिकॉर्डिंग है वो आपके फाइल मैनेजर में सेव हो जाएगी। तो दोस्तों एक चीज़ और हम यहाँ पे आपको बता दें कि जो आपका डॉलर पैड है वो गूगल डॉलर है, इसलिए जो आपकी कॉल रिकॉर्डिंग है वो आपके फाइल मैनेजर में सेव नहीं होता है, वो आपके डॉलर पैड के अंदर ही सेव हो जाता है। तो जो आपका गूगल डॉलर है वो अपने ही अंदर कॉल रिकॉर्डिंग को सेव कर लेता है। तो दोस्तों आपको अपने फ़ोन में जो गूगल डॉलर है उसको रिप्लेस करके अपने फ़ोन में वीवो डॉलर इंस्टॉल करना होगा और इसके बाद आप अपने फ़ोन में जो भी कॉल रिकॉर्डिंग करेंगे वो आपके फाइल मैनेजर में सेव हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए अपने सेटिंग में चलते हैं, वहाँ से आपको बताते हैं किस तरह से आपको अपने गूगल डॉलर को रिप्लेस करके वीवो डॉलर इंस्टॉल करना है। तो उसके लिए आपको फर्स्ट नंबर अपने सेटिंग को ओपन करना है। जैसे आप सेटिंग को ओपन करते हैं, सेटिंग में आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और नीचे आना है। नीचे आपको मिलता है ऐप्स का ऑप्शन, तो आपको उस पर क्लिक करना है। आप देख रहे हैं यहाँ पे ऐप्स का ऑप्शन है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं बहुत सारे सेटिंग आ जाते हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे बहुत सारे सेटिंग आ जाते हैं और आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और नीचे आ जाना है। आपको सबसे नीचे आना है। सबसे नीचे आपको मिलता है enable alternate phone and contact, तो आपको इस पर क्लिक करना है। ये वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं दो डॉलर आ रहे हैं। फ़ोन के जो भी डॉलर हैं यहाँ पे दोनों आ रहे हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं एक वीवो डॉलर है, एक गूगल डॉलर है, यहाँ पे दोनों हैं। और यहाँ पे आप देख रहे हैं एक छोटा सा बटन है जिसको आपको इनेबल करना है। तो आपको इस बटन पे ऐसे क्लिक करना है, इसको इनेबल करना है। जैसे आप इसको इनेबल करेंगे, यहाँ पे आपको एक छोटा सा नोटिफिकेशन आ जाएगा। नोटिफिकेशन में आपको ओके का ऑप्शन मिलता है, तो आपको ओके कर देना है। तो आप जैसे ओके करेंगे, यहाँ पे फिर से एक नोटिफिकेशन आएगा और यहाँ पे आपको सेट now कर देना है। तो हम यहाँ पे सेट now कर देते हैं और जैसे सेट now करते हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं जो दोनों डॉलर हैं फिर से यहाँ पे आ जाते हैं। तो आपको क्या करना है, नीचे वाले को क्लिक कर देना है। ये आप वीवो डॉलर है और इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे क्लिक करते हैं, यहाँ से आपको कट कर लेना है और आपके फ़ोन में जो डॉलर है वो चेंज हो चुका है। आप देख रहे हैं हमारे फ़ोन में अभी जो डॉलर है यहाँ पे चेंज हो चुका है और यहाँ पे अभी हमारे फ़ोन में जो वीवो डॉलर है वो आ चुका है। तो दोस्तों पहले जो डॉलर था वो कोई और था, लेकिन अब यहाँ पे दूसरा डॉलर आ चुका है। तो हम इस पर एक बार क्लिक करके आपको दिखाते हैं, इसमें कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं है। पहले यही सभी डॉलर आपके फ़ोन में चलते थे, तो हमारे फ़ोन में भी अब ये डॉलर चलेगा और जो भी कॉल रिकॉर्डिंग होगा वो हमारे फाइल मैनेजर में सेव हो जाएगा।
तो दोस्तों यहाँ से आप इसको चेंज करके अपने कॉल रिकॉर्डिंग को अपने फाइल मैनेजर में सेव कर सकते हैं। तो दोस्तों एक बार हम छोटा सा कॉल रिकॉर्डिंग करते हैं और उसको आपको दिखाते हैं कि हमारे फ़ोन में जो कॉल रिकॉर्डिंग है वो फाइल मैनेजर में सेव होता है या नहीं होता है। तो हम यहाँ पे एक सौ अट्ठानवे पे कॉल लगाएंगे और जैसे तो दोस्तों आप देख रहे थे कि हमने यहाँ पे छोटा सा एक कॉल रिकॉर्डिंग कर लिए हैं और ले चलते हैं अपने फाइल मैनेजर में और वहाँ पे आपको दिखाते हैं कि जो हमारी कॉल रिकॉर्डिंग है हमारे फाइल मैनेजर में सेव है या नहीं है। तो हम इसको यहाँ से कट करते हैं और अपने फाइल मैनेजर को ओपन करते हैं। तो आप देख रहे हैं अभी हमने कॉल रिकॉर्डिंग किए हैं और यहाँ पे आप देख रहे हैं जो हमारा फाइल मैनेजर है यहाँ पे है और हम इस पर यहाँ पे क्लिक करते हैं। तो जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं आप देख रहे हैं जो हमारी फाइल है यहाँ पे आ जाते हैं। नीचे हमको मिलता मिलता है इंटरनल स्टोरेज, तो हम इस पर क्लिक करते हैं। आप देख रहे हैं जो हमारा फ़ोन मेमोरी है यहाँ पे है और हम इस पर क्लिक करते हैं। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं आप देख रहे हैं हमारे फ़ोन में अब यहाँ पे जो भी आ रहा है यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग आएगा यहाँ पे। तो दोस्तों आप देख रहे हैं जो हमारा फाइल है यहाँ पे आ चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको पहले फाइल को ओपन करना है, जो आपकी कॉल रिकॉर्डिंग का फाइल है आपको उसको यहाँ पे ओपन करना है। तो हम यहाँ पे रिकॉर्डिंग की फाइल ओपन करते हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे रिकॉर्डिंग है, यहाँ पे आपको रिकॉर्डिंग पे ऐसे क्लिक करना है और यहाँ पे रिकॉर्ड का ऑप्शन आ जाता है, तो आपको इस पर क्लिक करना है और कॉल पे क्लिक करना है और इसके बाद जो भी आप कॉल रिकॉर्डिंग करेंगे यहाँ पे आ जाएगा। तो दोस्तों आप देख रहे हैं यहाँ पे कंप्लेंट है और यहाँ पे आप देख रहे हैं अभी हमने इसी नंबर पे कॉल रिकॉर्डिंग किया हूँ और यहाँ पे आप देख रहे हैं वन मिनट गो, अभी हमारे फ़ोन में एक मिनट हुआ है कि जो कॉल रिकॉर्डिंग मैं यहाँ पे किया हूँ। तो आप देख रहे हैं ये कॉल रिकॉर्डिंग हमने यहाँ पे किए हैं और हमने कंप्लेंट के नंबर पे रिकॉर्डिंग किए हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे रिकॉर्डिंग भी चल रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने फ़ोन में ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग को जो है फाइल मैनेजर में सेव कर सकते हैं। जो भी आपकी कॉल रिकॉर्डिंग है वो आपके फाइल मैनेजर में यहाँ से सेव हो पाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ चुका होगा किस तरह से आपको अपने कॉल रिकॉर्डिंग को फाइल मैनेजर में सेव करना है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर लें, शेयर कर लें। अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।